Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NMC के यूजी medical education बोर्ड ने 2022-23 बैच के लिए ईयर वाइज शेड्यूल जारी कर दिया है, जिसमें यह बताया गया है कि फर्स्ट ईयर कौन सी डेट से कौन सी डेट तक कंडक्ट होगा, second year, third year, final year कब से कब तक होगा और इंटर्नशिप व पीजी कब होगा। इसके साथ ही कुछ गाइडलाइन भी जारी की है। तो आइए सबसे पहले हम इन गाइडलाइन के बारे में जान लेते हैं। तो हम सबको इस बात का पता चल चुका है कि जो फर्स्ट ईयर बैच है वो 15 नवंबर 22 से स्टार्ट होने जा रहा है। इसमें second गाइडलाइन में ये दिया गया है कि जो एग्जाम और वैकेशन होगा वो यूनिवर्सिटी खुद अरेंज करेगा, इसमें उसकी डेट खुद अरेंज करेगा कि ये कब से कब तक होगा। इसमें थर्ड नंबर पॉइंट पर दिया गया है कि 15 डेज के दो ब्लॉक्स प्री क्लिनिक और पैरा क्लिनिक ब्रांच और क्लिनिकल ब्रांच में एडजस्ट किए जाएँगे। मैं आपको यहां बता दूं कि प्री और पैरा क्लिनिक जो ब्रांचेज होती हैं फर्स्ट ईयर और second ईयर में होती हैं, क्लिनिकल ब्रांचेज होती हैं वो थर्ड ईयर और फाइनल ईयर में होती हैं। तो ये जो 15 डेज के दो ब्लॉक एडजस्ट किए जाएंगे ये फर्स्ट ईयर से फाइनल ईयर तक इस प्रकार से किए जाएंगे। इसमें इसके बाद में जो सप्लीमेंट्री एग्जाम होगा वो मेन एग्जाम के एक महीने बाद कंडक्ट होगा और 15 डेज के अंदर अंदर उसका result आ जाएगा। कोई सप्लीमेंट्री बैच अलग से नहीं चलेगा इसमें। इसके बाद में जो बाकी रूल्स होंगे जीएमईआर 97 के अकॉर्डिंग होंगे। योगा और फैमिली अडॉप्शन प्रोग्राम है विलेजेस में वो 2021-22 बैच की तरह ही चलता रहेगा। अब एक बार हम शेड्यूल देख लेते हैं। तो फर्स्ट ईयर 15 नवंबर 22 से स्टार्ट होकर एंड रहेगा 15 दिसंबर 23 तक। इसमें तीन सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं, एनाटॉमी, फिजियोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री। 13 मंथ्स का ये प्रोफेशनल ईयर रहेगा फर्स्ट ईयर। second ईयर की बात करें तो 16 दिसंबर 23 से 15 जनवरी 25 तक रहेगा ये। और इसके अंदर जो पैथोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी और फार्माकोलॉजी पढ़ाए जाते हैं 13 मंथ्स का भी यही रहेगा। थर्ड ईयर का जो पार्ट फर्स्ट है वो कम रहता है, साढ़े दस महीने का ही होता है। ये 16 जनवरी 25 से 30 नवंबर 25 तक रहेगा और इसमें कम्युनिटी मेडिसिन और पीएसएम दो ही सब्जेक्ट होते हैं, साढ़े दस महीने का ये होगा। इसके बाद में फोर्थ प्रोफेशनल यानी कि पार्ट टू है थर्ड ईयर का, वो दिसंबर 25 से लेके मई 27 तक रहेगा। इसमें general surgery, general medicine, pedia, OBS, gyno, ENT, ophtho, ये सारे सब्जेक्ट इसमें पढ़ाए जाएंगे और ये सबसे बड़ा बैच होगा, यानी कि साढ़े सत्रह महीने का ये बैच होगा। तो इस प्रकार से ये प्रोफेशनल फर्स्ट से लेके फोर्थ तक का ये शेड्यूल है। इंटर्नशिप फर्स्ट जून 27 से थर्टी फर्स्ट मई 28 तक रहेगी। 12 मंथ की इंटर्नशिप होती है। उसके बाद पीजी प्रोग्राम चलेगा फर्स्ट जुलाई 28 के बाद, यानी कि नेक्स्ट एग्जाम लग के फिर पीजी में admission हो सकता है, या फिर आप इसके बाद कोई जॉब करना चाहें तो इंटर्नशिप के बाद में MBBS के बाद में जॉब कर सकते हैं। तो ये पूरा शेड्यूल है 22 बैच के लिए, जो 22-23 बैच है उसके लिए पूरा शेड्यूल है और उसी के लिए ये पूरी गाइडलाइन है। तो और कोई जैसे अपडेट मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं और Counseling रिलेटेड हर प्रकार की इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम मिलती रहती है। तो मिलेंगे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।